Hello students, good morning. How are you? Hope you all will be fit and fine. Hello students, मैं Sunder sir welcome करता हूं आपका एक बार फिर Sunder Sir's Classes में। कैसे हो दोस्तों? तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक जो इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ, वो हमारा टॉपिक जो Modal Auxiliaries का जो चला हुआ है, हमारा जो चल रही है सीरीज़ हमारी, उसी के अंतर्गत आज हम करेंगे would और should का। यानी कल हमने जो विल और शैल किया था उसी का पास्ट टेंस होता है would और should. आज के इस पर्टिकुलर लेसन में, वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि would और should के जो कि हमारे बहुत ही इम्पोर्टेंट Modal Auxiliaries हैं, इनके यूज़ कहाँ कहाँ और किन परिस्थितियों में होते हैं। तो स्टूडेंट्स, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, ये एक पूरी सीरीज़ है। अगर आप पूरी सीरीज़ को देखते हो तो आपको अच्छी तरीके से जो modals हैं हमारे वो आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ जाएंगे और उसके बाद आपको किसी प्रकार की प्रॉब्लम इनसे रिलेट, इनसे रिलेटेड नहीं रहेगी। तो चलिए स्टूडेंट्स, हम शुरू कर लेते हैं हमारा आज का ये वीडियो। तो सबसे पहले हम लेते हैं would को। पहले हम would को लेते हैं। तो would में हमने सबसे पहले जो would का प्रयोग है कि would का प्रयोग हम कहाँ करते हैं, तो उसके अंदर जो पहली चीज़ आती है वो आती है as the past tense of will, यानी कि विल का प्रयोग जहाँ प्रेजेंट टेंस में किया जाता है उसी प्रकार से अगर टेंस प्रेजेंट की जगह पास्ट है तो वहाँ विल की जगह would का प्रयोग हम करेंगे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे he said he will go there, तो ये, ये हमारे पास जो है एक जो कह सकते हैं डायरेक्ट स्पीच हमारे पास है। जब हम इसको इनडायरेक्ट स्पीच में बदलेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, he said that he would. यहाँ हमारे पास विल का would हो गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमारे पास पास्ट टेंस था और ये इनडायरेक्ट स्पीच बन गई है। तो जब हम इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करते हैं सेंटेंस को तो विल की जगह would का प्रयोग हम करेंगे। तो ये इसका पहला प्रयोग था कि would कहाँ यूज होता है। अब बात हम आगे करते हैं टू एक्सप्रेस पोलाइट रिक्वेस्ट। जब बात पोलाइट रिक्वेस्ट की आती है, जब बात पोलाइट रिक्वेस्ट यानी नम्र निवेदन, विनम्र निवेदन की बात आती है, पर्टिकुलरली you कह सकते हो प्लीज़ या काइंडली भी वर्ड जो है ना इसकी एक पहचान से होते हैं कि प्लीज़ या काइंडली वर्ड्स अगर सेंटेंस में आते हैं तो वहाँ हम अमूमन जो है would का प्रयोग करते हैं पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए। Just like would you open the door please, तो प्लीज़ या काइंडली आ जाए। और जहाँ विनम्रता की बात होती हो, विनम्र निवेदन हो किसी चीज़ का, तो वहाँ हम यूज़ करते हैं would का। तो ये हमारा would का दूसरा यूज है कि would हमने कहाँ यूज़ करना है। इसके बाद अगर हम बात करें to express unfulfilled wish, unfulfilled wish का मतलब कह सकते हैं या सुपोजिशनल सेंटेंस भी कह सकते हैं हमें, या सुपोजिशनल कंडीशन भी कह सकते हैं कि ऐसी इच्छा जो कभी पूरी ना हुई हो और जो पूरी होनी लगभग असंभव हो, तो ऐसी विश को एक्सप्रेस करने के लिए हम हमेशा ही would का प्रयोग करते हैं। Just like would that I were a king. अब इसमें खास बात यह है कि इसमें हमेशा ही पास्ट टेंस और यहाँ पर वर का यूज़ किया जाता है। इस चीज़ का भी आपने ध्यान रखना है। सब्जेक्ट चाहे कोई भी हो वह, लेकिन वहाँ पर हमेशा वर का यूज़ हम करेंगे। तो ये हमारा जो है एक यूज़ है would that I were a king, would that I were a minister, would that I were a millionaire, would that I were you. कि कहने का मतलब है कि काश ऐसा होता, काश ये होता। तो ऐसी जो एक्सप्रेशंस होती हैं, इस प्रकार की जो भावनाएं होती हैं, उनको एक्सप्रेस करने के लिए हम would का प्रयोग करते हैं। तो ये हमारा अनदर यूज था would का। इसके बाद हम बात करें would की, टू एक्सप्रेस चॉइस और ऑप्शन। चॉइस और ऑप्शन यानी कि जब हमारे पास किसी दो चॉइस में से एक का चुनाव करना हो, दो ऑप्शन हमारे पास, दोनों में से आपने किसी एक ऑप्शन का चुनाव करना हो, तो इस प्रकार की स्थिति को एक्सप्रेस करने के लिए भी हम would का प्रयोग करते हैं। और इसमें खास बात क्या है कि इस प्रकार की कंडीशन के लिए हम रादर वर्ड का यूज हम करते हैं ऑप्शन चूज करने में। यानी कि जैसे I would rather work than beg, कि मैं भीख मांगने से ज़्यादा काम करना पसंद करूंगा। I would rather die than beg, मैं भीख नहीं मांगूंगा, यानी मर जाऊंगा लेकिन भीख नहीं मांगूंगा। यानी कि दो ऑप्शन है हमारे पास, भीख मांगना और मरना। यहाँ पर भीख मांगना और काम करना, तो दो ऑप्शन में से आपने किसी एक ऑप्शन को चुना है। तो इस प्रकार से अगर आपने ऑप्शन में से किसी चीज़ का चुनाव करना है तो वहाँ पर हम आ, जो है वो would का ही प्रयोग करेंगे और इसके साथ आपको रैदर मिलेगा। यानी ये एक पहचान कह सकते हो कि रैदर जो है एक पहचान होती है कि अगर सेंटेंस में रैदर लिखा हुआ है तो आपने उसके साथ would का ही प्रयोग करना है। तो ये हमारे कुछ would के थे। इसके बाद कुछ और यूजेज हैं इसमें would के, जैसे टू एक्सप्रेस पास्ट हैबिट। तो कई बार क्या है कि पास्ट की जो हमारी भूतकाल की किसी हैबिट को एक्सप्रेस करने के लिए हम would का प्रयोग भी कर लेते हैं। आमतौर पे पास्ट की हैबिट को एक्सप्रेस करने के लिए यूज टू का प्रयोग किया जाता है, लेकिन कई बार जो है हम would का प्रयोग भी कर लेते हैं या कर सकते हैं। ये भी आपका गलत नहीं माना जाता पास्ट हैबिट को एक्सप्रेस करने के लिए। एग्जाम्पल को जैसे देखिए, he would sit for hours in sun, कि वो अक्सर कहता है कि वो धूप में घंटों बैठा रहता था, यानी उसकी आदत थी इस प्रकार की। या और एग्जांपल देखते हैं, Gandhi ji would spin every day, Gandhi ji प्रतिदिन जो है वो काटते थे, यानी उनकी हैबिट थी, हैबिट ऑफ द पास्ट। तो इस प्रकार से अगर हैबिट ऑफ द पास्ट है, भूतकाल किसी आदत को एक्सप्रेस करना है, तो वहाँ पर भी आप would का प्रयोग कर सकते हैं, अमूमन किया जाता है। इसके बाद अगर हम और बात करें आगे, तो ये देखिए हमारे पास आता है कंडीशनल सेंटेंसेस की, कि अगर थोड़ा सा भी आपको याद हो तो कल मैंने आपको बताया था कि कंडीशनल सेंटेंस में इफ क्लॉज के साथ हम विल का प्रयोग करते हैं अगर हमारी इफ क्लॉज प्रेजेंट टेंस में दी गई हो। यहाँ क्या है इसमें देखिए, ये भी हमारे पास इफ क्लॉज है, ये भी हमारे पास देखिए इफ क्लॉज है, ये भी हमारे पास, लेकिन इसमें अंतर क्या है कि यहाँ यहाँ वर है, कहने का मतलब है यहाँ पर पास्ट टेंस में है। तो अगर इफ क्लॉज आपकी कंडीशनल सेंटेंस है, इफ क्लॉज अगर आपकी पास्ट टेंस में है, तो आपने विल की जगह क्या करना है, यहाँ would का प्रयोग आपने करना है। देखिए कंडीशनल है, if I were a bird I would fly in the sky, अगर मैं पक्षी होता तो मैं भी आकाश में उड़ता। तो ये क्या है, कंडीशनल सेंटेंस है। और कह सकते हैं if I were prime minister I would change it, अगर मैं प्रधानमंत्री होता तो मैं इसे बदल देता। तो यहाँ पर भी क्या है, दोनों इफ कंडीशनल सेंटेंस हमारे पास क्या है, ये इफ क्लॉज है। और इसमें ध्यान सिर्फ आपने यही रखना है, अंतर आपने यही रखना है कि अगर आपके इफ क्लॉज प्रेजेंट टेंस में है तो यहाँ पर आप विल का प्रयोग करेंगे, अगर आपके इफ क्लॉज अगर पास्ट टेंस में है तो यहाँ आप आ, ने किस चीज़ का, आपने would का प्रयोग करना है। तो ये सेकंड कंडीशनल कंडीशनल सेंटेंस तीन प्रकार के होते हैं, तीसरी प्रकार के और भी आगे बताऊंगा मैं, तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। इसके अलावा would का प्रयोग हम कर सकते हैं would लाइक टू। कई बार एक फ्रेज आती है हमारे पास would लाइक टू, अगर इस प्रकार की फ्रेज सेंटेंस में है तो वहां पर भी हम देखिए इसी इसी would लाइक टू किसको, ये विश को दर्शाती है। ये किसको दर्शाती है, विश, किसी की डिजायर या विश को दर्शाती है। तो इस प्रकार के सेंटेंस के अंदर भी हम would का प्रयोग करते हैं। Just like I would like to go there, I would like to invite you, I would like to call him here. तो यहाँ क्या है कि आई would लाइक टू एक इंप्रेशन बनता है, एक एक्सप्रेशन जो है हमारी वो एक्सप्रेस करती है किसी की विश को या फिर डिज़ायर को। तो इस प्रकार से हम इन प्रकार की कंडीशंस में हम would का प्रयोग जो है वो करते हैं किसी इच्छा के लिए। तो स्टूडेंट्स ये था हमारा would का प्रयोग कि would का प्रयोग हम किन किन परिस्थितियों में कहाँ कहाँ करते हैं।
तो स्टूडेंट्स अब देखिए, अब हम बात लेते हैं हम कि should की, कि should का यूज हम कहाँ और किन परिस्थितियों में करते हैं। तो should के लिए सबसे पहले जो हम लेते हैं वो यही है कि as the past tense of shall, कि जैसे विल का पास्ट टेंस would होता है, ठीक उसी प्रकार से शैल का पास्ट टेंस should होता है। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, I said I shall do this work. अब ये हमारे पास वही डायरेक्ट स्पीच है, जब इसको हम इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारे पास कि I said that I should, यहाँ शैल का क्या हो गया, should हो गया। तो इस प्रकार से जैसे विल का would होता है उसी प्रकार से शैल का पास्ट टेंस should होता है। जब हम इनडायरेक्ट स्पीच में यूज करते हैं तो शैल, शैल के स्थान पर should का प्रयोग हम करेंगे। इसके बाद बात आती है हमारी मॉरल ऑब्लिगेशन की। सबसे इंपॉर्टेंट जो यूज है should का वो होता है हमारा मॉरल ऑब्लिगेशन का। बात जहां नैतिकता की आती है, नैतिक कर्तव्य की बात आती है, वहां हम should का प्रयोग करते हैं। Just like one should love one's country, we should love poor, ये क्या है हमारी मॉरल ऑब्लिगेशन है। We should respect our parents, ये क्या है, मॉरल ऑब्लिगेशन की बात है। तो जहां बात नैतिकता की आती है वहां हम should का प्रयोग करते हैं। इसके बाद बात आती है पास्ट ड्यूटी की, कि अगर किसी प्रकार की जो हमारा ऐसा कोई कर्तव्य या ड्यूटी हो जो भूतकाल की बात हो, तो अगर उसको हमें एक्सप्रेस करना हो तो हम वहाँ पर should का प्रयोग करते हैं। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि I should have attended the meeting, कि मुझे वो मीटिंग अटेंड करनी चाहिए थी। एडवाइस या सजेशन, ये भी एक इम्पोर्टेंट पहलू है जहां हम यूज़ करते हैं should का। मॉरल ऑब्लिगेशन की तरह ही एडवाइस और सजेशन के लिए भी हम should का प्रयोग करते हैं। और इसमें क्या है, advice just like we should not waste, he should not waste his time, उसे अपना समय बर्बाद नहीं करना चाहिए। We should not tell a lie, हमें झूठ नहीं बोलनी चाहिए। We should do that, we should do that. तो इस प्रकार के कोई भी एडवाइस या सलाह होती है, सजेशन होता है, तो उसके लिए भी हम should का प्रयोग करते हैं। Just like we should go there, हमें वहाँ जाना चाहिए, या you should go there, तुम्हें वहाँ जाना चाहिए, तुम्हें ऐसा करना चाहिए, तुम्हें ऐसा करना चाहिए, उसे ये करना चाहिए। तो इस प्रकार के एडवाइस या सजेशंस होते हैं, तो उसके लिए हम should का प्रयोग करते हैं। ये मॉडल ऑक्सिलरी का यूज़ वहाँ किया जाता है। इसके बाद बात आती है हमारी जैसे विद लेस्ट, कि ये इसका जैसे रैदर के साथ would का प्रयोग होता है, उसी प्रकार से लेस्ट का के साथ should का प्रयोग किया जाता है और सेंटेंस को नेगेटिव सेंस बनाने के लिए। जब सेंटेंस में, अ, लेस्ट लगता है तो सेंटेंस ऑटोमेटिकली नेगेटिव बन जाता है। तो अगर नेगेटिव सेंस बनाने के लिए हम should का प्रयोग करते हैं। Just like work hard lest you should fail, मेहनत करो अन्यथा या ऐसा न हो कि फेल हो जाए, तो यह सेंटेंस नेगेटिव बन जाता है। Walk fast lest you should miss the train, जल्दी करो गाड़ी छूट ना जाए, तो सेंटेंस नेगेटिव बन जाता है। तो नेगेटिव सेंस बनाने के लिए भी हम लेस्ट के साथ हमेशा should का प्रयोग हम करते हैं।
इसके बाद एक और किया जाता है फॉर्मल नोटिस या इंस्ट्रक्शंस देने के लिए भी। कई बार जो है अगर हमें कोई नोटिस जो है कि फॉर्मल नोटिस या फिर इंस्ट्रक्शंस देने के लिए भी हम शुड का प्रयोग करते हैं। जैसे या देखिए, candidates should solve all the sums, ये क्या है, एक नोटिस भी हो सकता है, इंस्ट्रक्शंस भी है। जैसे हम कह सकते हैं you should follow the rules, ये हमारे पास क्या है, नोटिस या फिर आ, हमारे पास इंस्ट्रक्शन है। तो अगर फॉर्मल हमारे पास कोई नोटिस है या फिर कोई इंस्ट्रक्शंस है, उसको एक्सप्रेस करने के लिए भी हम शुड का प्रयोग करते हैं। तो स्टूडेंट्स, ये था हमारा आज का जो लेसन था हमारा Modal Auxiliaries का, would और शुड का, कि इसमें मैंने आपको would और शुड को दोनों जो Modal Auxiliaries हमारे जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, दोनों के बारे में पूरी डिटेल में और अच्छी तरीके से जो है मैंने कोशिश की आपको एक्सप्रेस करने के, इनसे संबंधित रूल्स कि इनका प्रयोग कहाँ और किन परिस्थितियों में किया जाता है। उम्मीद है ये लेसन आपको पसंद आएगा, आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। इसी प्रकार से आप लगातार मेरे साथ बने रहिए और लगातार इनका जो है फ़ायदा उठाते रहिए, लगातार जो है आप वीडियोस को देखते रहिए। इसे अधिक से अधिक शेयर करना भी जो है मत भूलें। अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर कर लीजिए। तो स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, एक और नए टॉपिक के साथ। और ये सीरीज़ जो है हमारी Modal Auxiliaries की, ये कंटिन्यू हमारी जारी रहेगी जब तक ये कंप्लीट नहीं हो जाती है, इसलिए आप आ, पूरी सीरीज़ में मेरे साथ बने रहिए। तो that's all from now, have a nice day, thank you.